फ्रेंड्स महेंद्र सिंग धो नहीं IPL के पहले मैच में दिखाई नहीं दिंगे जैसा कि IPL 19 सेप्टेंबर से स्टार्ट हो जाएगा और इतबार IPL इंडिया में नहीं बलकि UAE में होगा तो सारी टीमें UAE पहुँच चुकी हैं और कुछ टीमें अपना प्रेक्टिस कैम भी चालू कर दिये हैं तो जैसा कि शुरेश रहना इस साल IPL नहीं खेलने माले है IPL 2020 उन्होंने छोड़ दिया है यह बहुत शौकिंग न्यूज है चेन्ने सूपर किंग के लिए और पहला मैच मेहंद्र सिंग धोनी नहीं दिखाई देंगे पहले मैच में क्या रिपोर्ट है तो इस वीडियो में मैं आपको बताने माला हूँ तो अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना ताकि हमारी लेटेश वीडियो आपको सबसे पहले मिले आईए चलो स्टाट करते हैं जैसा कि चैन्ने सूपर किंग की टीम के 13 मेंबर्स को कोरोना पोजिट्व पाया गया है उसमें से एक दो खिलाडी भी है और पांच नेट बॉलर हैं और बाकी स्टाफ मेंबर्स हैं उनको और कल ही शुरेश रहना ने अपनी टीम को छोड़ दिया है कुस परसनल रीजन से तो चैन्ने सूपर किंग को अभी 6 दिन औ और कॉरंटीन होना पड़ेगा सारे खिलाडियों को और उपर से हर बजन सिंग भी अपनी टीम के साथ UAE नहीं गया है तो चैन्ने सूपर किंग को लेकर काफी ज्यादा प्रॉब्लम बढ़ गई है बी सी सी आई ने इंडियन प्रीमे लीग 2020 का शेडूल अभी तक घोसित नहीं किया है और 20 दिन से भी कम का समय बचा हुआ है IPL आने में 19 सिप्टेंबर से IPL स्टार्ट हो जाएगा लेकिन अभी तक शेडूल घोसित नहीं हुआ हाला कि हम सबको पहले से पता था कि पहला मैच चैन्ने सूपर किंग वसेस मुंबई इंडियन होने वाला है क्योंकि दो साल से देखा ये जा रहा है कि जो फाइनल खेलती है जो मैच वही पहला मैच भी अगले सीजन में खेलती है लेकिन चेन्ने सूपर किंग के क्लिन सामने से खबर आ रही है कि वह इस साल पहला मैच नहीं खेलने वाले हैं तो फ्रेंट्स BCCI शेडूल में बदलाव कर सकत ही है जो कि धोनी मेहंदर सिंग धोनी के फैंस उनको बेसवरी से इंतजार करे थे उनको मैदान में वापस देखते हैं क्योंकि एक से डेट साल हो चुके हैं वो मैदान पे दिखाई नहीं दिये हैं और 15 अगस के दिन उन्होंने इंटरनेशनल किरकेट से सन्यास बे ले लिया